स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम Automated DNA Sequencing को डिस्कस करते हैं। DNA Sequencing को हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस कर लिया था कि DNA sequencing is the process of determining the precise order of nucleotide within a DNA molecule. मतलब जब हम adenine, thymine, cytosine and guanine की जो सीक्वेंस है डीएनए में, जब हम इसको डिटर्मिन कर रहे होते हैं, so this process is called as DNA sequencing. और DNA Sequencing हम मैनुअल तरीके से भी कर सकते हैं और ऑटोमेटेड तरीके से भी कर सकते हैं। मैनुअल जो तरीक़ेकार हम यूज़ कर रहे होते हैं DNA Sequencing के लिए, वो हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। सेंगर्स मेथड हम यूज़ करते हैं और हम मैक्सिम गिलबर्ट मेथड यूज़ कर रहे होते हैं मैनुअल तरीके से डीएनए की सीक्वेंस को मालूम करने के लिए। इसके अलावा Automatic DNA Sequencing के तरीक़ेकार से भी हम डीएनए के सीक्वेंस को मालूम कर सकते हैं और इसमें हम एक मशीन का यूज़ कर कर सीक्वेंस को मालूम करते हैं and that machine is called as automatic sequencing machine. तो यहाँ पे कुछ हम एडवांटेजेस पढ़ते हैं कि जो Automatic DNA Sequencing है ये, अ, इसके एडवांटेजेस ज़्यादा है as compare to manual method of DNA sequencing. एक तो इजी मेथड है, इजी इसलिए है कि सब कुछ आपके लिए मशीन कर कर दे रहा है, तो आपकी, अ, मतलब एनर्जी वेस्ट नहीं होती है इसमें। गुड क्वालिटी का है। यहाँ पे जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस हम डिटरमिन कर रहे होते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रिसाइजली डिटरमिन हो जाते हैं as compare to manual method. And high speed है, बहुत जल्दी जल्दी आपके पास जो अननोन सीक्वेंस होता है तो वो नोन हो जाता है with the help of machine. Radioactivity is not required, क्योंकि हम मैनुअल तरीके में रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स का यूज़ करते हैं, जबकि हम ऑटोमेटिक तरीके में कोई भी रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं यूज़ कर रहे होते हैं। और जिस तरीके से हमें पता है कि ये जो रेडियो एक्टिविटी है तो ये म्यूटेजन है, म्यूटेशन कॉज कर सकते हैं, इसलिए रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स को हैंडल करना डिफ़िकल्ट होता है। तो हम Automatic DNA Sequencing में रेडियो एक्टिविटी नहीं यूज़ कर रहे होते हैं। Sequencing of large size DNA section, एक इसका ये भी एडवांटेज है ऑटोमेटिक तरीक़ेकार का कि इसमें हम बहुत ज़्यादा जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस का जो जीन है तो उसकी भी सीक्वेंस को हम मालूम कर सकते हैं, जबकि मैनुअल मेथड में हम स्मॉल साइज्ड जीन के जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस हैं जस्ट उनको ही डिटरमिन कर सकते हैं। तो ये इसका बड़ा एडवांटेज है। The sequence, uh, data is directly fed on into and stored in a computer. जब हमारे पास ये मशीन हमारे लिए सीक्वेंसिंग कर देता है तो ये मशीन फिर कनेक्ट होता है एक कंप्यूटर के साथ, तो कंप्यूटर हमें पूरा का पूरा सीक्वेंस भी बता देता है और फिर उसी इंफॉर्मेशन को स्टोर भी कर लेता है। तो स्टोरेज का फ़ायदा ये हो जाता है कि अगर हमें फर्दर किसी एक्सपेरिमेंट में इसी सीक्वेंस की एनालिसिस की ज़रूरत होती है तो हम उसको दोबारा से यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने कुछ एडवांटेजेस को पढ़ा कि ऑटोमेटिक तरीके से डीएनए की सीक्वेंसिंग का तरीक़ेकार आसान होता है as compare to manual method of DNA sequencing.
Students, uh, the basic principle uh, for the automatic DNA sequencing will be same as that of the Sanger's method, क्योंकि यहाँ पर भी हम यूज़ करेंगे D D N T Ps का, जो कि चेन को टर्मिनेट कर देंगे, जिस तरीके से हमने सेंगर्स मेथड में डिस्कस किया था, तो वही रूल यहाँ पर भी फॉलो होगा। इसलिए अगर आपको इस ऑटोमेटिक डीएनए सीक्वेंसिंग को समझना है तो आपको सेंगर्स मेथड को लाजमी समझना होगा। तो यहाँ पर हम अपने जो इस ऑटोमेटिक डीएनए सीक्वेंसिंग के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हमें चाहिए होते हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। हमें डीएनए चाहिए, हमें वो वाला डीएनए चाहिए जिसके सीक्वेंस को हम मालूम करना चाहते हैं, और इस डीएनए का हमें ओनली वन स्ट्रैंड चाहिए होता है, और इस स्ट्रैंड को हम जो है टैग कर देते हैं with known sequences at third end. इसके थर्ड एंड पर हम अपनी मर्ज़ी के कुछ न्यूक्लियोटाइड्स लगा देते हैं, क्योंकि फिर इन्हीं सीक्वेंस के अकॉर्डिंग हमने प्राइमर यहाँ पर अटैच करवाना होता है, इसलिए हम कोई भी न्यूक्लियोटाइड्स यहाँ पर इसके थर्ड एंड के साथ लिंक करवा देते हैं इस सिंगल स्ट्रैंड के साथ। यहाँ पे हम एंजाइम यूज़ करते हैं, that is DNA polymerase enzyme, जो कि इस सिंगल स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग जब प्राइमर इसके साथ एनील हो जाएगा इन सीक्वेंसेस के साथ, तो फिर ये पॉलीमरेज एंजाइम उसी टेम्पलेट स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग दूसरा स्ट्रैंड तैयार करेगा। प्राइमर हमें चाहिए क्योंकि पॉलीमरेज जब भी काम करता है तो उसके लिए प्राइमर हमें लाजमी चाहिए होता है, और ये प्राइमर हमने डिज़ाइन किया हुआ होता है according to the known sequencing at at third end. इस प्रोसेस के दौरान में हमें ऑल टाइप के जो फोर डिफरेंट टाइप के हमारे पास डी एन टी पीज़ हैं, यानी D A T P, D C T P, D G T P and D T T P, तो ये हमें चाहिए होते हैं क्योंकि जो पॉलीमरेज एंजाइम दूसरा स्ट्रैंड बनाएगा तो उनके लिए यही D N T Ps building blocks की तरह काम करेंगे। इन्हीं को जोड़कर हम अपने टेम्पलेट डी एन ए के अकॉर्डिंग दूसरा स्ट्रैंड बनाएंगे with the help of polymerase enzyme. अब यहाँ पे हमें चारों डिफरेंट टाइप के डी डी एन टी पीज़ भी चाहिए होते हैं। डी डी एन टी पीज़ को हमने सिंगर्स मेथड में डिस्कस किया था कि ये एक मॉडिफाइड टाइप का न्यूक्लियोटाइड है, ये अपने फिफ्थ पोजीशन पर मौजूद फॉस्फेट ग्रुप के ज़रिए दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ लिंक होने की तो एबिलिटी रखता है, बट ये जो मॉडिफाइड टाइप का जो न्यूक्लियोटाइड है ये अपनी थर्ड पोजीशन से किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ नहीं लिंक हो सकता क्योंकि इसके थर्ड पोजीशन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप एब्सेंट होता है। इसके थर्ड पोजीशन पर जस्ट हाइड्रोजन मौजूद होता है और हाइड्रोजन किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ लिंक नहीं हो सकता है। किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ लिंक होने के लिए इसको थर्ड पोजीशन पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप चाहिए होता है जो कि यहाँ पर एब्सेंट होता है, इसलिए ये उस चेन में पार्टिसिपेट तो कर लेता है, मतलब आकर लिंक तो हो जाता है, बट ये अपने साथ किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड को नहीं लिंक कर सकता है, इसलिए जहाँ पर ये अटैच हो जाता है तो वहाँ पर चेन टर्मिनेट हो जाती है। तो इसका हम यूज़ करेंगे डी डी एन टी पीस का।
और इन डी डी एन टी पीज़ को हमने फ्लोरेसेंटली लेबल्ड किया हुआ होता है विद स्पेसिफिक डाई। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि ये जो डी डी ए टी पी है ये अपना स्पेसिफिक कलर देता है क्योंकि हमने इसको स्पेसिफिकली फ्लोरेसेंटली लेबल किया हुआ है। D D D G T P ये भी अपना पर्टिकुलर कलर देगा जब हम इसको यूज़ करेंगे। D D C T P ये भी अपना पर्टिकुलर कलर एमिट करेगा। डी डी टी टी पी ये भी अपना स्पेसिफिक कलर देगा क्योंकि हमने इसको स्पेसिफिकली डिफरेंट जो फ्लोरेसेंट डाई है तो उनसे लेबल किया हुआ है। अब हमने क्या करना है, हमने एक ही ट्यूब ले लेनी है और उसमें ये सारी रिक्वायरमेंट्स डाल देनी है। अब यहाँ पर भी थोड़ा सा सेंगर्स मेथड में डिफरेंस आ रहा है। सेंगर्स मेथड में हम फोर ट्यूब्स यूज़ करते हैं, उनमें ये सारी चीज़ें तो हम सेम डाल देते हैं सेंगर्स मेथड में, बट सेंगर्स मेथड में हम हर एक ट्यूब के अंदर एक D D N T P डालते हैं, ठीक है, जबकि यहाँ पे हम एक ही ट्यूब के अंदर सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स डाल देंगे और फिर इस ट्यूब को उठाकर हम ऑटोमेटिक जो सीक्वेंसिंग मशीन है तो उसके अंदर रख देंगे। तो जो इसके अंदर हमारा टेम्पलेट डीएनए होगा और इसके अंदर जो पॉलीमरेज एंजाइम होगा तो उसकी हेल्प से हमारे पास डिफरेंट साइजेस के डीएनए फ्रेगमेंट्स आ जाएंगे। तो ये हमने रिक्वायरमेंट्स को स्टडी कर लिया कि हमें कौन-कौन सी चीज़ें रिक्वायर्ड होती है इस प्रोसेस के दौरान में। मशीन भी हमें चाहिए क्योंकि मशीन भी तो हमारे लिए ये सारे जो प्रोसेस है मतलब डीएनए के डिफरेंट फ्रेगमेंट्स को बनाना, तो ये ट्यूब हम जब उस मशीन में रखते हैं तो तभी ये काम परफॉर्म होता है, तो इसलिए मशीन भी उसकी इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है। स्टूडेंट्स, अब ये हमारे पास एक अननोन सीक्वेंस है डीएनए का जिसके न्यूक्लियोटाइड्स की अरेंजमेंट को हमने डिटरमिन करना होता है। तो जो हमने ट्यूब रखी थी ऑटोमेटिक डीएनए सीक्वेंसिंग मशीन के अंदर, तो अब उसमें डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के डीएनए के फ्रेगमेंट्स बनेंगे और वो फ्रेगमेंट्स किस तरीके से बनते हैं अब हम उसको डिस्कस करते हैं। हमने उस ट्यूब के अंदर डाला था अपना सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जो कि थर्ड एंड से कुछ नोन सीक्वेंसेस के साथ टैग हुआ था। तो जो प्राइमर हमने इसमें डाला था वो इन्हीं सीक्वेंसेस के अकॉर्डिंग डाला था, इन्हीं के कम्प्लीमेंट्री हमने ऐड किया था, तो ये प्राइमर अपने रिस्पेक्टिव न्यूक्लियोटाइड्स के साथ जाकर जुड़ जाता है। उसके बाद डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम अपनी जगह पर हम आकर बैठ जाता है और इस वाले टेम्पलेट स्टैंड के अकॉर्डिंग दूसरा स्टैंड तैयार करना स्टार्ट कर देता है, मतलब एक्सटेंशन स्टार्ट कर देता है। अब इस डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के आगे दो तरह के न्यूक्लियोटाइड्स आ रहे होते हैं। एक तो नॉर्मल न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं जिनको हम डीएनटीपीज कहते हैं, वो अपनी फिफ्थ पोजीशन से भी जुड़ सकते हैं दूसरे न्यूक्लियोटाइड्स के साथ और अपनी थर्ड पोजीशन से भी जुड़ सकते हैं दूसरे न्यूक्लियोटाइड्स के साथ। लेकिन इस डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के आगे कुछ मॉडिफाइड टाइप के न्यूक्लियोटाइड्स भी आ रहे होते हैं और वो हमारे पास डी डी एन टी पीज होते हैं जो कि अपनी फिफ्थ पोजीशन से तो जुड़ सकते हैं लेकिन अपनी थर्ड पोजीशन से किसी के साथ नहीं जुड़ पाते हैं। तो बाय चांस जब ये डीएनए पॉलीमरेज उन मॉडिफाइड टाइप के न्यूक्लियोटाइड्स को कहीं पर जाकर अटैच करवा देता है तो वो तो अटैच हो जाते हैं, उस चेन का पार्ट तो बन जाते हैं, बट वो डी डी एन टी पीज मज़ीद किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड्स के साथ नहीं लिंक हो सकते हैं, इसलिए चेन वहीं पर टर्मिनेट हो जाती है। तो हमारे पास डिफरेंट साइजेस के डीएनए आ जाते हैं।
तो अब यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कि डिफरेंट जो फ्रेगमेंट्स है तो उनमें न्यूक्लियोटाइड्स की अरेंजमेंट किस तरीके से आएगी। ये हमने प्राइमर को यहाँ पर बनाया हुआ है और मैं यहाँ पे जस्ट एक ही स्टैंड के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस को लिखूंगी क्योंकि ये हमारे पास टेम्पलेट स्टैंड है, इसी के अकॉर्डिंग हम जुड़ते जाएंगे यही न्यूक्लियोटाइड्स। यहाँ पर जी था, तो जब इस पॉलीमरेज एंजाइम ने यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड ऐड करना था इसी जी के अकॉर्डिंग, तो बाय चांस उस पॉलीमरेज एंजाइम के हाथ एक मॉडिफाइड टाइप का D D C T P लगा, तो इसलिए वो उसने यहाँ पर आकर अटैच करवा दिया। ये किसी दूसरे के साथ नहीं जुड़ सकता, इसलिए ये चेन यहाँ पर ही टर्मिनेट हो जाती है। ये डीएनए इतने ही न्यूक्लियोटाइड्स के साथ बनकर टर्मिनेट हो जाता है। अब दूसरी पॉसिबिलिटी ये थी कि ये पॉलीमरेज एंजाइम जब इस जी के अकॉर्डिंग ऐड कर रहा था न्यूक्लियोटाइड, तो वो तो इसने नॉर्मल अटैच कर दिया, बट इस टी के अकॉर्डिंग जब वो एडेनिन अटैच कर रहा था तो एडेनिन इस पॉलीमरेज ने D D A T P उठा लिया, तो इसलिए चेन यहाँ पर ही टर्मिनेट हो जाती है। तीसरी पॉसिबिलिटी को हम डिस्कस करते हैं। पॉलीमरेज एंजाइम ने सी नॉर्मल उठाया था, एडेनिन भी नॉर्मल उठाया था, जबकि इस वाले ए के अकॉर्डिंग जब वो टी उठा रहा था तो इस पॉलीमरेज के हाथ वो T D D T T P लगा, इसलिए चेन यहाँ पे टर्मिनेट हो जाती है। इसी तरीके से अगर हम देखें तो इस जी के अकॉर्डिंग सी नॉर्मल अटैच हुआ, ये वाला ए भी नॉर्मल अटैच हुआ, टी भी नॉर्मल अटैच हुआ, बट इस जी के अकॉर्डिंग जब वो सी अटैच कर रहा था तो वो सी इस पॉलीमरेज ने D D C T P attach कर दिया, तो चेन यहाँ पर टर्मिनेट हो जाती है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो ये वाले न्यूक्लियोटाइड्स नॉर्मल अटैच हो जाते हैं, जबकि ये वाला जो जी है ये D D G T P attach हो जाता है इस वाले सी के अकॉर्डिंग, तो इसलिए चेन यहाँ पर टर्मिनेट हो जाती है। अगर हम देखें तो ये सारे के सारे न्यूक्लियोटाइड्स, ये अब नेक्स्ट जो है पॉसिबिलिटी है, सारे न्यूक्लियोटाइड्स नॉर्मल अटैच हो जाते हैं, जबकि इस टी के अकॉर्डिंग जब एडेनिन अटैच होता है तो वो adenine D D A T P आकर अटैच हो जाता है। नेक्स्ट पॉसिबिलिटी को डिस्कस करते हैं कि पॉलीमरेज एंजाइम यहाँ पर प्राइमर के अकॉर्डिंग बैठा हुआ होगा, इसने इन न्यूक्लियोटाइड्स के अकॉर्डिंग जो कम्प्लीमेंट्री न्यूक्लियोटाइड्स ऐड किए हुए होंगे तो वो नॉर्मल ऐड किए हुए होंगे, जबकि चांस ये था कि इसने इस टी के अकॉर्डिंग जब ए अटैच करना था तो वो ए यानी कि एडेनिन वो उसने D D A T P उठा लिया, तो चेन यहाँ पे टर्मिनेट हो जाती है। इसी तरीके से ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है कि इन न्यूक्लियोटाइड्स के अकॉर्डिंग जो कम्प्लीमेंट्री न्यूक्लियोटाइड्स ऐड हुए वो तो नॉर्मल हुए, जबकि इस वाले ए के अकॉर्डिंग जब वो थायमीन लिंक करवा रहा था तो वो D D T T P attach हो सकता है। तो कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट हमारे पास उस ट्यूब के अंदर ये डिफरेंट साइजेस के डीएनए के फ्रेगमेंट्स बन जाएंगे। तो अब हमने नेक्स्ट प्रोसेस में, नेक्स्ट स्टेप में इन डिफरेंट साइजेस डीएनए के फ्रेगमेंट्स की एक दूसरे से सेपरेशन करनी होती है और इसके लिए हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यूज़ करते हैं।
तो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हम एक जेल प्रिपेयर कर लेंगे और उसमें हम एक वेल्व बना देंगे और उस वेल्व के अंदर हम ये जो डिफरेंट साइजेस के डीएनए के फ्रेगमेंट्स उस ट्यूब के अंदर बने हुए होंगे तो वो हम इस वेल्व में लोड कर देंगे और इस यूनिट को ऑन कर देंगे और डीएनए रन करेगा अपने रिस्पेक्टिव हमने पॉजिटिव पोल की तरफ। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये वाला जो डीएनए है इसके पास न्यूक्लियोटाइड्स कम है, इसलिए सबसे आगे अपेयर होगा, और ये वाले जिनके पास न्यूक्लियोटाइड ज़्यादा है तो ये सबसे आखिर में अपेयर होगा। अब यहाँ पे जो डीएनए है उनके हमने बेंड्स हमें डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पर अपेयर होना स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन हमने यहाँ से अपनी सीक्वेंस की, मतलब वो जो अननोन सीक्वेंस है तो उसकी रीडिंग नहीं करनी होती है, क्योंकि यहाँ पे अननोन सीक्वेंस की रीडिंग ऑटोमेटिकली होती है। तो हमने अब नेक्स्ट ये करना होता है कि इस जेल के ऊपर से हमने यूवी रेडिएशन गुजारनी होती है, मतलब कि यूवी लेज़र बीम यहाँ से गुजरते हैं तो the laser beam excite the fluorescent dyes, और ये फ्लोरेसेंट डाई हमने actually D D N T Ps में यूज़ किए हुए होते हैं that result in the emission of specific spectral waves. तो जब ये यूवी रेडिएशंस उन फ्लोरेसेंट डाइज के साथ रिएक्शन करते हैं तो एक स्पेसिफिक टाइप की कलर्ड हमने लाइट प्रोड्यूस होती है और वो जो कलर्ड लाइट है उसको एक डिटेक्टर कैप्चर कर लेता है। इस डिटेक्टर को हम कहते हैं फोटो इलेक्ट्रिक डिवाइस। ये जो डिटेक्टर है ये कनेक्टेड होता है एक कंप्यूटर के साथ। तो अब ये जो हमारा कंप्यूटर है इसकी स्क्रीन पर हमारे अननोन सीक्वेंस की सारी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी। वो जो इंफॉर्मेशन है उस सीक्वेंस की, उसकी हम यहाँ से एनालिसिस करते हैं। उस कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन पर हमारे सामने इस तरह का एक ग्राफ बन जाएगा। उसमें न्यूक्लियोटाइड्स की सूरत में भी हमें इंफॉर्मेशन दे रहे होते हैं, कलर्स की सूरत में भी हमें इंफॉर्मेशन दे रहे होते हैं, और इस तरीके से हर एक न्यूक्लियोटाइड का अपना एक स्पेसिफिक पीक बन रहा होता है। तो सारी की सारी इंफॉर्मेशन हमारे पास इस कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन पर आ जाती है और फिर हम कंप्यूटर के अंदर उसको स्टोर भी कर लेते हैं। अगर हमें फर्दर एक्सपेरिमेंट में इस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत होती है, इसके एनालिसिस की ज़रूरत होती है, तो हम इसको एनालाइज भी कर सकते हैं। अगर हम एक नॉर्मल जीन की इंफॉर्मेशन इस कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन में पुट कर दें और हम एक म्यूटेटेड जीन के सीक्वेंस को आइडेंटिफाई करें तो ऑब्वियसली म्यूटेटेड जीन में और एक नॉर्मल जीन में डिफरेंस हमें यही कंप्यूटर बता रहा होता है, क्योंकि वहाँ पे म्यूटेटेड जीन्स में एक नॉर्मल जीन के अकॉर्डिंग जो पीक्स है तो वो डिफरेंटली बन रहे होते हैं। तो इस तरीके से हम कंपैरिजन भी कर सकते हैं नॉर्मल और एक म्यूटेटेड जीन का। तो ये आज के लेक्चर में हमने स्टडी किया कि हमारे पास ऑटोमेटिक तरीके से भी हम डीएनए की सीक्वेंसिंग कर सकते हैं और इसके एडवांटेजेस ज़्यादा है, इसलिए हम आजकल बहुत लार्ज स्केल पर डीएनए की सीक्वेंसिंग के लिए ऑटोमेटिक डीएनए सीक्वेंसिंग परफॉर्म कर रहे होते हैं, क्योंकि हम बहुत लार्ज जो डीएनए का सीक्वेंस है तो वो भी इसी तरीके कार से मालूम कर सकते हैं।
और हम ये भी कहते हैं कि कोई इसमें रेडियो लेबल्ड आइसोटोप यूज़ नहीं हुआ होता है, इसलिए ये हेल्थ हैज़र्ड भी नहीं है। हम इस प्रोसेस में ये करते हैं कि एक ट्यूब में हम टेम्पलेट डीएनए डाल देते हैं और उस टेम्पलेट डीएनए को पहले हमने थर्ड एंड से कुछ नोन सीक्वेंसेस के साथ लेबल किया हुआ होता है, क्योंकि हमने उसी के अकॉर्डिंग फिर प्राइमर ऐड करना होता है। तो प्राइमर भी हम उस ट्यूब में डाल देते हैं, पॉलीमरेज एंजाइम भी डाल देते हैं, ऑल टाइप के नॉर्मल डी एन टी पीज भी डाल देते हैं और हम इसमें जो मॉडिफाइड टाइप के न्यूक्लियोटाइड्स हैं, मतलब कि डी डी एन टी पीज़, वो भी डाल देते हैं। बट वो जो डी डी एन टी पीज़ होते हैं वो फ्लोरेसेंटली लेबल्ड होते हैं, उसमें हमने कुछ ऐसे केमिकल्स यूज़ किए हुए होते हैं जो कि स्पेसिफिक कलर को इमिट करेंगे जब इनके साथ यूवी रेडिएशंस का रिएक्शन होगा। तो ये जो ट्यूब है ये हम एक स्पेसिफिक मशीन में रख देते हैं, जिस मशीन को हम कहते हैं ऑटोमेटिक डीएनए सीक्वेंसिंग मशीन। तो उस मशीन में हमारे टेम्पलेट डीएनए के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट जो साइजेस के डीएनए हैं उनकी फॉर्मेशन हो जाती है और ये हमारे पास सेम सेंगर्स मेथड की तरह है क्योंकि चेन टर्मिनेशन होती है एक स्पेसिफिक डी डी एन टी P पर। तो ये जो डिफरेंट साइजेस के डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं तो उनको फिर हम सेपरेट करते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के ज़रिए। जिनके पास न्यूक्लियोटाइड्स कम होते हैं तो वो आगे की तरफ खड़ा होता है, मतलब वो पॉजिटिव एंड की तरफ होता है, जिसके पास न्यूक्लियोटाइड ज़्यादा होते हैं तो वो नेगेटिव एंड की तरफ हमने मौजूद होता है। तो हमने जेल से किसी किस्म के सीक्वेंस की रीडिंग नहीं करनी होती है, बल्कि ऑटोमेटिक तरीके से हम उसकी रीडिंग कर रहे होते हैं। जब हम इस जेल पर से स्पेसिफिक यूवी रेडिएशंस गुजारते हैं तो वो यूवी रेडिएशंस डी डी एन टी पीज़ में मौजूद हम जो डाइज हैं उनके साथ रिएक्शन करते हैं और हर एक D D N T P के अकॉर्डिंग एक स्पेसिफिक टाइप की कलर इमिट होनी स्टार्ट हो जाती है, जिसको एक डिटेक्टर डिटेक्ट कर लेता है और वो डिटेक्टर कनेक्ट होता है कंप्यूटर के साथ। तो कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन पर हमारे न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस भी अपीयर हो जाता है और उसकी जो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं हर एक न्यूक्लियोटाइड के पर्टिकुलर, तो वो भी अपीयर हो जाते हैं और वो हमारे पास इस तरीके से पीक की सूरत में होते हैं। तो हम इस जीन के सीक्वेंस को, इस जीन के जो पीक्स हैं और एक म्यूटेटेड जीन है उसके दरमियान में हम कंपैरिजन कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन इस कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन के पास स्टोर हो जाती है। अगर हम इस सीक्वेंस को देखें तो ये एग्जैक्टली यही सीक्वेंस है जिसको हमने नोन करना होता है। तो इस तरीके से अननोन सीक्वेंस हम ऑटोमेटिक तरीके से भी नोन कर सकते हैं।